Hello friends, स्वागत है आपका मेरे चैनल AICT advance take में। मैं प्रशांत आपके सामने लाया हूँ एक ऐसा वीडियो जिसमें मैं आज आपको बताऊंगा कि digital marketing होती क्या है और इसमें अगर हम इसका कोर्स करेंगे तो हम कौन कौन से टॉपिक हमें इसमें कवर करे जाएंगे, यानी कि होंगे हमारे सिलेबस में। तो इस वीडियो में हम जानेंगे marketing, digital marketing होती क्या है। तो आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले होता क्या है कि digital marketing से पहले हम समझ लेते हैं कि marketing होती क्या है। तो देखिए, कोई भी हम बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसमें marketing का एक अहम रोल होता है। अब ये ऑफलाइन marketing कहलाती है जो आपने देखी होगी, जैसे न्यूज़पेपर पे हो गई ऐड वगैरह हो गया, या फिर आपके होर्डिंग बैनर पे जो हम ऐड देते हैं अपने बिजनेस का, तो वो लोगों तक जो पहुंचता है वो ऑफलाइन marketing कहलाती है। ठीक है, अब इसमें हमें ये नहीं पता चल सकता कि उस व्यक्ति ने या उन लोगों ने कोई किसी ने हमारे इसको वॉच किया है, मतलब हमें बैनर को देखा है, न्यूज़पेपर को देखा है, या पैम्पलेट या होर्डिंग को वगैरह को देखा है कि नहीं देखा है, हमें इस बात का पता नहीं चल पाता है। ठीक है, तो हमारा बिजनेस ग्रो नहीं हो पाता जल्दी। ठीक है, मगर अगर हम इसकी बात करें digital marketing की, तो ये कहलाता है आपका ऑनलाइन marketing. अब इसमें क्या फ़ायदा है, इसमें हम सोशल जो प्लेटफॉर्म होते हैं जैसे फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, गूगल के ऐड को लेकर हम कई तरीके से हम इसमें अपना प्रमोशन कर सकते हैं, ऐड दे सकते हैं। तो ये लोगों तक पहुंचता है, लोगों तक पहुंचेगा तो फिर हमें पता भी चल जाता है इसमें कि हमें किन लोगों तक हमें ये हमारा ऐड पहुंचा है, किस उम्र के हैं, कौन से रीजन में रहते हैं वो। तो इस तरीके से हमें ये सारी चीज़ों का इसमें पता चल जाता है। तो इसलिए ऑनलाइन marketing आज की डेट में बहुत ज़्यादा अहम रोल निभा रहा है। और जो marketing होती है वो आपकी, उसमें हमें पता नहीं कुछ कर पाते कि उसमें हमारा कितने लोगों तक हमारा ऐड पहुंचा है, इसमें हम पता कर सकते हैं पूरी तरीके से। तो चलिए अब हम टॉपिक के लिए बात कर लेते हैं कि वो कौन कौन से टॉपिक हैं जो हमको कवर कराए जाएंगे। और उससे पहले हम जान लेते हैं कि इस कोर्स को कौन कौन कर सकता है। तो देखिए, इस कोर्स को कोई भी कर सकता है, वो किसी भी स्ट्रीम से हो, आर्ट्स से हो, साइंस से हो या कॉमर्स से हो। और इसमें ऐसी कोई एजुकेशन का क्राइटेरिया नहीं है कि यही बंदा कर सकता है। 10th से लेकर 12th तक कोई भी बंदा कर सकता है। और अप लेवल है यानी और ग्रेजुएशन भी है, वो भी आराम से इसको कर सकता है, इसमें कोई ऐसा नहीं है। और इसका क्रेज आज की डेट में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि सारी चीज़ें सारे डिजिटल सोशल मीडिया पर, सारे प्लेटफॉर्म पर digital marketing चल रही है। तो हम उन टॉपिकों को समझेंगे कि वो क्या क्या हैं टॉपिक, और उनको समझेंगे कि उसमें क्या क्या हमको कवर कराया जाएगा। तो पूरे तरीके से हमको समझ में आएगा digital marketing होती क्या है। तो इसमें पहला टॉपिक है ईमेल marketing. ईमेल marketing के ज़रिए आप लोगों तक अपने बिजनेस या प्रोडक्ट को बहुत आसानी से ईजिली वे में पहुंचा सकते हैं। इससे बहुत जल्दी एक तरीके से आपकी रीच बनेगी कि बहुत लोगों तक आप एक साथ कई लोगों तक आप कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये ईमेल marketing का एक हिस्सा बहुत बड़ा इसमें रहता है। दूसरा इसमें टॉपिक आपका रहेगा, मॉड्यूल रहेगा कि कंटेंट राइटिंग। अब देखिए कंटेंट राइटिंग क्या होता है कि जैसे हमें कोई वेबसाइट वगैरह या भी कुछ भी हमें डिजिटल प्लेटफॉर्म पे कुछ भी हमें शेयर या कुछ भी करना है तो हमें कंटेंट अपने लिखने होंगे प्रोडक्ट के या अपना बिजनेस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो कंटेंट लिखने के लिए अलग से एक जॉब निकाली जाती है और कंटेंट राइटर उसमें इंक्लूड किए जाते हैं। तो कंटेंट राइटिंग आपको सिखाई जाएगी, कंटेंट राइटिंग होती क्या है। तीसरा आपका इसमें टॉपिक मॉड्यूल रहेगा कि SEO यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। ये बहुत बड़ा इसमें रोल है, मतलब आपका जो बिजनेस या आपका जो बिजनेस है वो आपको एक तरह के सर्च में आना चाहिए लोगों को, कोई लोग सर्च करें तो आपका प्रोडक्ट या आपका बिजनेस नज़र आना चाहिए। इसमें आप इसके थ्रू बहुत लोगों तक जल्दी से जल्दी अपनी रीच को पहुंचा सकते हैं। और चौथा आपका है वेबसाइट क्रिएशन एंड ब्लॉगिंग। तो वेबसाइट क्रिएटिंग आपको सिखाई जाएगी और ब्लॉगिंग क्या है और कैसे बनाते हैं ब्लॉग वो भी आपको इसमें सिखाया जाएगा। अगला आपका मॉड्यूल है सोशल मीडिया marketing. अब देखिए इसमें सबसे बड़ा इसमें रोल अदा करता है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म होते हैं, जैसे आपका फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर हो गया या फिर आपका पिंटरेस्ट हो गया, और इस तरीके से जो भी प्लेटफॉर्म होते हैं उस पर आपको एक तरह के प्रमोशन कैसे करा जाएगा वो आपको इसमें सिखाया जाएगा। तो सोशल मीडिया marketing ये कहलाती है। अगला आपका है ई कॉमर्स marketing. इसमें आपको सिखाया जाएगा कि ई कॉमर्स marketing होता क्या है। अब देखिए ई कॉमर्स marketing में थोड़े शब्दों में कहना चाहूँगा, जैसे आपने फ्लिपकार्ट या अमेजोन वगैरह का नाम सुना होगा, आपने वहाँ से प्रोडक्ट मंगाएंगे, ये ई कॉमर्स वेबसाइट होती हैं। तो इनके थ्रू आप कैसे काम करेंगे और ये कैसे काम करती हैं ये सब आपको इसमें सिखाया जाएगा। अगला आपका टॉपिक रहेगा यूट्यूब marketing. यूट्यूब पे आप कैसे अपना प्रमोशन कर सकते हैं, अपने बिजनेस को कैसे प्रमोट कर सकते हैं, ये भी सब चीज़ें इसमें सिखाई जाएंगी और कैसे उसमें वर्क करते हैं यूट्यूब पे, ये भी सब आपको उसमें सिखाया जाएगा। अगला टॉपिक है गूगल एडवर्ड। ये बहुत बड़ा टॉपिक है और इसमें आपको सिखाया जाएगा गूगल के जरिए आप अपने बिजनेस का ऐड कैसे दे सकते हैं, गूगल एडवर्ड होता क्या है और कैसे अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं, इसमें कैसे ऐड इसमें प्लेस कर सकते हैं। अगला आपका टॉपिक मॉडल रहेगा कि एफिलिएट marketing. अब देखिए एफिलिएट marketing क्या होता है कि जैसे कोई भी प्रोडक्ट है, किसी ने परचेज़ करा तो उस पर लिंक पर क्लिक करके कोई परचेज़ करेगा तो उसको भी कुछ शेयरिंग मिलती है और जो वेबसाइट है वो भी उनसे वो प्रोडक्ट सेल हो जाता है। तो एफिलिएट marketing बहुत बड़ा रोल अदा करता है बिजनेस को ग्रो करने के लिए। तो ये सब आपको सिखाया जाएगा कि एफिलिएट marketing होता क्या है। अगला आपका टॉपिक रहेगा लीड जनरेशन फॉर बिजनेस। इसमें आपको सिखाया जाएगा कि अपने बिजनेस के लिए आप लीड कैसे जनरेट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों तक कैसे पहुंच पाएंगे, ये आपको इसमें सिखाया जाएगा। इसमें मोबाइल marketing. अब देखिए ज़्यादा यूजर्स हमारे एक्टिव रहते हैं मोबाइल पे, तो बहुत आसानी से अपने बिजनेस को हम इसमें प्रमोट कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट को उसमें सेल कर सकते हैं। तो मोबाइल marketing बहुत बड़ा हिस्सा है इसमें। इसमें आपको इसकी बारीकियां समझाई जाएंगी कि कैसे अपने बिजनेस को इसमें प्रमोट करना है। और इसमें टॉपिक है कीवर्ड रिसर्च। अब देखिए ये होता क्या है, जैसे हम कोई सर्च करते हैं, किसी चीज़ को हम ढूंढते हैं, प्रोडक्ट या सर्विस को ढूंढते हैं या बिजनेस को ढूंढते हैं, तो हम कुछ कीवर्ड उसमें डालते हैं, ठीक है, नेट पे। तो उसको आपको सिखाया जाएगा कीवर्ड रिसर्च होता क्या है। इस पर आपको एक तरीके से पूरी थ्योरेटिकल प्रैक्टिकली बताया जाएगा कि कैसे हम कीवर्ड अपने बिजनेस के डालें कि हमारा बिजनेस उसमें आ जाए या हमारी सर्विस या प्रोडक्ट उसमें आ जाए। तो इसमें इसको बारीकियाँ इसको सिखाई जाएंगी। तो इतना ही इस वीडियो में। ये कुछ ऐसे टॉपिक थे जो आपको digital marketing में सिखाए जाएंगे और कुछ और भी हो सकते हैं। मैंने वो लिए हैं जो मोस्टली आपको सिखाए ही जाएंगे हर सिलेबस में, ठीक है। और इसको करने के लिए आप अपने शहर के किसी इंस्टीट्यूट में संपर्क कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आसपास कोई आपका बड़ा शहर पड़ता है तो वहाँ जाके आप इसको सीख सकते हैं और एक अच्छी जॉब पा सकते हैं और अपना बिजनेस भी इसमें स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। आगे कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक पे लाते हैं। अगर आपने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो पिछले वीडियो देख लीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें और डिस्क्रिप्शन में ज़रूर जाएँ।